Hello guys, welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने अपने घरों में ठीक से हैं। तो गाइस, नया दिन नई शुरुआत और चलिए करते हैं आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम की बात। आज की वीडियो गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है उन सभी के लिए जो nursing को अपना करियर बनाने की सोच रहे हैं और कंफ्यूज्ड है। आप लोग एंजॉय कीजिए हमारा आज का रूटीन और मैं शुरू करती हूँ जल्दी से आज का टॉपिक। तो गाइस, लास्ट वीक ना मैंने एक वीडियो अपलोड किया था अपने चैनल पर कि nurses की कोई रिस्पेक्ट नहीं करता है। इस वीडियो को देख के मुझे इतने सारे कमेंट्स आए ना बहुत सारे लोगों की कि अगर nurses की कोई रिस्पेक्ट नहीं करता है, इस फील्ड में कोई रिस्पेक्ट है ही नहीं, तो nursing करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, और अगर nursing करनी भी है तो जीएनएम करना है, बीएससी nursing करना है। और जिन्होंने ऑलरेडी ये करियर चूज़ कर रखा है उनका भी मुझे कमेंट आया था कि सच में हमें ऐसा लगता है कि nursing करके हमने मिस्टेक कर दी। तो गाइज़, अगर हम बात करें कि nursing करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो मुझे ऐसा लगता है ना मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से कि nursing से बेस्ट प्रोफेशन आज की तारीख में दूसरा नहीं है। फाइनेंशियल पॉइंट से अगर हम देखें गाइज़, तो nursing करने के बाद आप कहीं पे भी कोई भी हॉस्पिटल में ईजिली जॉब लग जाती है, मतलब आपको कोई ज़्यादा एफर्ट लेना नहीं पड़ता है। अगर हम अदर प्रोफेशंस की बात करें, फॉर एन एग्जांपल इंजीनियरिंग ले लेते हैं, कितना सारा पैसा लगा करके इतने साल पढ़ाई करके बहुत सारे लोग घर पे ऐवे बैठे हैं क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा है। nursing में इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं है गाइस। हॉस्पिटल में nurses की वैकेंसी रहती ही रहती है, तो आपको जॉब ईजिली मिल जाती है। हाँ, अगर आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करना है तो थोड़ा एफर्ट लगाना पड़ता है, अगर आपको अब्रॉड काम करना है तो थोड़ा एफर्ट लगाना पड़ता है, लेकिन प्राइवेट में तो आपको ईजिली जॉब मिल जाती है। अगर हम बात करेंगे रिस्पेक्ट की, तो हाँ, nurses की बहुत सारे लोग रिस्पेक्ट नहीं करते, ये बात सच है गाइज, लेकिन हमको अपना स्टैंड स्ट्रॉन्ग रखना आना चाहिए। अगर हम स्ट्रॉन्ग है तो फिर हमें कोई भी डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकता है। अब बात कर लेते हैं कि जीएनएम nursing करनी चाहिए या बीएससी nursing करनी चाहिए। तो गाइज, जीएनएम nursing जो होता है डिप्लोमा कोर्स है और बीएससी nursing जो है डिग्री कोर्स है। अगर आपने ट्वेल्थ में कॉमर्स या आर्ट्स लिया है और साइंस नहीं लिया है तो भी आप जीएनएम nursing के लिए अप्लाई कर सकते हैं गाइज। लेकिन अगर आपको बीएससी nursing करनी है तो आपको कंपलसरी साइंस लेना ही पड़ेगा ट्वेल्थ में। जीएनएम nursing और बीएससी nursing में गाइज एक साल का डिफरेंस है। थोड़ी पढ़ाई ज़्यादा बीएससी nursing में होती है जीएनएम में, क्योंकि प्रैक्टिकल पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। लेकिन बीएससी nursing करने से गाइज आपको डिग्री मिल जाती है और आगे के रास्ते आपके ज़्यादा क्लियर हो जाते हैं। जीएनएम nursing करने के बाद गाइज अगर किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में आप अप्लाई करते हो इंडिया के, तो इजीली आपको मिल जाएगा जॉब, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन वही अगर आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करना चाहते हैं तो कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस तो आपको चाहिए ही चाहिए, वो रिक्वायरमेंट रहती है गवर्नमेंट एग्जाम लिखने की। और अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में काम करना चाहते हैं गाइज, तो कुछ कुछ कंट्रीज ऐसी है जो जीएनएम को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करती है, क्योंकि ये एक डिप्लोमा कोर्स है। वहीं अगर हम बात करें बीएससी nursing की गाइज, तो एक बार आपकी nursing कंप्लीट हो गई, बिना किसी एक्सपीरियंस के भी आप गवर्नमेंट जॉब के लिए एग्जाम दे सकते हैं। और अगर बात करें फॉरेन कंट्रीज़ की गाइस, तो हर कंट्री में बीएससी nursing को एक्सेप्ट किया जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली ये एक डिग्री कोर्स है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं गाइस जिनको फर्दर स्टडी करने में इंटरेस्ट रहता है। अगर आपने जीएनएम किया है गाइस और अगर आपको फर्दर स्टडी करना है तो सबसे पहले आपको बीएससी nursing का लेवल में अपने आप को लाना पड़ेगा।
जिसके लिए आपको करनी पड़ेगी दो साल के लिए पोस्ट बीएससी nursing. तो ये थोड़ी ज़्यादा मेहनत हो जाएगी गाइस, मतलब जीएनएम आप तीन साल के लिए करोगे, उसके बाद वापस से आपको दो साल के लिए पढ़ाई करनी पड़ेगी। वहीं अगर आप बीएससी nursing करते हैं गाइस तो डायरेक्ट फर्दर स्टडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं गाइस जो nursing कंप्लीट करने के बाद हॉस्पिटल में जॉब करना पसंद नहीं करते, उनको पढ़ाना पसंद होता है, वो कॉलेज में जाके पढ़ाना पसंद करते हैं। लेकिन अगर आपने जीएनएम कर रखा है गाइस तो आप डायरेक्टली जाके नहीं पढ़ा सकते कॉलेज में, वापस से आपको दो साल के लिए पढ़ना ही पड़ेगा, पोस्ट बीएससी nursing करनी ही पड़ेगी। लेकिन अगर आप बीएससी nursing करते हैं तो आप डायरेक्ट कॉलेज में जाके एज अ ट्विटर काम कर सकते हैं। अब गाइस बहुत सारे कमेंट्स ऐसे भी आए थे कि हमको nursing प्राइवेट कॉलेज से करनी चाहिए कि गवर्नमेंट कॉलेज से करनी चाहिए, और अगर nursing में अच्छे मार्क्स नहीं है तो फिर क्या हमें जॉब नहीं मिलेगी या फिर क्या हम फॉरेन कंट्री काम करने नहीं जा सकते हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि चाहे आप प्राइवेट कॉलेज से पढ़ाई करें या फिर गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ाई करें, चाहे आप क्लास में टॉप करें या फिर बॉर्डर लाइन से पास हो जाए, चाहे आप एक बार में nursing क्लियर कर ले या चार बार में क्लियर करें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है गाइस। आपका ज़रूरी है nursing कंप्लीट करना। एक बार आपने nursing कंप्लीट कर ली तो फिर टॉपर क्या और बॉर्डर लाइन पास क्या, कोई डिफरेंस नहीं रहता है गाइस। सबको अपॉर्चुनिटी सेम मिलती है गाइस। आप प्राइवेट हॉस्पिटल में भी काम कर सकते हो, आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी काम कर सकते हो और आप फॉरेन कंट्री में भी काम कर सकते हो। गाइस nursing एक बहुत ही बढ़िया करियर ऑप्शन है, मतलब कि ये इतना बड़ा सेक्टर है ना कि आप अपना करियर आराम से बना सकते हैं। और एक बार आपने nursing कंप्लीट कर ली ना गाइस, आप खाली नहीं बैठोगे घर पे, क्योंकि इसके इतने ज़्यादा स्कोप्स है ना, मतलब आप कहीं पे भी रह के कुछ ना कुछ तो आप कमा ही लोगे गाइस। मतलब हमारे इंडिया में तो nurses घर घर जाके इंजेक्शन भी देती है और nurses के घर में भी काफ़ी सारे लोग आते हैं, मतलब जान पहचान वाले, तो उससे भी अच्छी अर्निंग हो जाती है। मेरे पहचान में गाइस काफ़ी ऐसे लोग हैं जिन्होंने nursing करना चाहा लेकिन वो नहीं किए, पीछे हट गए और फाइनली आज वो रिग्रेट कर रहे हैं कि काश हमने भी nursing कर लिया होता तो हमारा भी अच्छा करियर बन गया होता। तो प्लीज़ आप कंफ्यूज मत होइए, अगर मन में ठान लिया है तो nursing को अपना करियर बना लीजिए। और nursing एक नोबल प्रोफेशन है, आपको कहीं और जाके पुण्य करने की ज़रूरत नहीं है गाइस। nursing आपसे सारे पुण्य करा लेगा गाइस और आपको मिलेगी बहुत सारी ब्लेसिंग्स बहुत सारे लोगों से। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं गाइस। इंस्टाग्राम पे मैसेज करने से मेरे लिए बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है आंसर देना। चलिए गाइस मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखिए आप अपना ख्याल। Take care, see you, bye.